Hi friends, welcome back. मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar Pune से। हमारा जो प्रेगनेंसी का वीक बाय वीक सीरीज चल रहा है फ्रेंड्स, होप सो कि आप वो सीरीज़ देख रहे हैं, आप उसको एंजॉय कर रहे हैं और आपके छोटे छोटे चेंजेस आपके प्रेगनेंसी में आपके रिलेटेड या आपके बेबी के रिलेटेड चेंजेस आप नोटिस कर रहे हैं और उसको एंजॉय कर रहे हैं, हमारा सीरीज़ पसंद कर रहे हैं। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आई हूँ अपने सीरीज़ का कि प्रेगनेंसी में आपका 21वां हफ्ता यानी 21st week of pregnancy कैसे रहेगा। यस, आपको पाँच महीना अभी कंप्लीट हुए हैं, आप छठवें महीने में एंटर कर चुके हो। तो अभी ये 21वें हफ्ते में आपके बॉडी में क्या चेंजेस रहेंगे, आपके नन्हे मुन्ने बच्चे के बॉडी में क्या चेंजेस रहेंगे और आपको कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, ये आज हम लोग ये वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आते कि आपकी बॉडी में क्या चेंजेस रहेंगे। इसको सेकेंड ट्राइमेस्टर बोलते हैं हम लोग फ्रेंड्स। बहुत ही हैप्पी मंथ रहता है, पेशेंट काफ़ी कंफर्टेबल रहते हैं, आपको खाना अच्छे से जाता है, भूख काफ़ी बढ़ जाती है आपकी, आपका वेट पुट ऑन होने लगता है, आपके चेहरे पे पूरे बॉडी पे पफीनेस आने लगता है, आपको थोड़े एक्स्ट्रा साइज़ के कपड़े खरीदने पड़ते हैं, आपका बेबी बम्प दिखने लगता है। ये रेगुलर सिम्पटम्स आपके कंटिन्यू होते हैं ट्वेंटी वीक्स के, लेकिन कुछ कुछ पेशेंट्स को नए सिम्टम्स स्टार्ट होते हैं, जैसे कि वेरिकोज वेंस बोलते हैं हम लोग, पैरों के पीछे आपको ब्लू कलर के वेंस दिखने लगते हैं, आपके पैरों पे, हाथों पे, उंगली पे स्वेलिंग बढ़ने लगता है, चेहरे पे भी स्वेलिंग बढ़ने बढ़ने लगता है, आपका बैक पेन है या स्ट्रेचिंग एब्डोमिनल पेन है या लेग क्रैम्प्स है वो थोड़े से बढ़ जाते हैं, आपका वाइट वजाइनल डिस्चार्ज भी थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो इन जनरल ये जो छोटे छोटे कंप्लेंट्स है ये आपके कंटिन्यू रहते हैं। और लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट वीक में एक इंपॉर्टेंट साइन आप नोटिस करते हैं आपके बेबी के मूवमेंट। खाना खाने के बाद अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको एकदम हल्का सा ऐसे बटरफ्लाई के जैसे हल्का सा गुदगुदी जैसा मूवमेंट आपके पेट में समझ में आएगा। आप उसको कंफ्यूज करेंगे कि अरे मुझे गैसेस तो नहीं बन गए ना, नहीं, लेकिन वो आपके बेबी के मूवमेंट रहेंगे। तो ये हल्के से फिटल मूवमेंट आपके स्टार्ट हो जाएंगे। तो आइए देखते हैं कि आपके नन्हे मुन्ने बच्चे में क्या चेंजेस रहेंगे। आपके बच्चे का हाइट वेट अभी काफ़ी रैपिडली बढ़ता है, मसल मास बढ़ने लगता है। अगर आप उसका वेट पूछेंगे तो एक साढ़े तीन सौ से पौने चार सौ यानी थ्री सेवेंटी फाइव ग्राम तक बच्चे का वेट रहेगा। उसका हाइट अगर आप पूछेंगे तो एक अपना बड़ा करेला या बड़ा बने बनाना इतना यानी कि बीस से बाईस सेंटीमीटर तक आपका बच्चा रहेगा।
उसके सभी ऑर्गन्स अभी काफ़ी एक्टिवली फंक्शन करते रहेंगे, मतलब like the adult human being बच्चे के सभी फंक्शन स्टार्ट हो जाएंगे। उसका स्वॉलोइंग है या सकिंग है या एमनियोटिक फ्लूइड निगलना है, यूरिन पास करना है, मूवमेंट करना है, फाइट करना है, करवट चेंज करना है, ये सभी मूवमेंट्स बच्चे के काफ़ी एक्टिव रहेंगे। आइज़ का ब्लिंकिंग है या यॉर्निंग है, स्माइलिंग है, सभी फंक्शन बाहर के जो अपने को दिख रहे हैं वो स्टार्ट हो जाएंगे अच्छे से। इंटरनल ऑर्गन्स भी सभी प्रॉपरली फंक्शन स्टार्ट करेंगे। बच्चे के eyebrows, eye lashes, hairs, nails सभी अच्छे से ग्रो होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो आपका बेबी अभी काफ़ी एक्टिवली फंक्शन करना स्टार्ट हो जाएगा। उसके सभी ऑर्गन्स की डेवलपमेंट अभी ऑलमोस्ट ट्वेंटी वीक्स के एंड या ट्वेंटी फर्स्ट वीक के स्टार्टिंग में कंप्लीट हो जाती है। सभी ऑर्गन्स टोटली बन जाते बेबी के और बच्चे के मूवमेंट भी आपको नोटिस होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये ट्वेंटी फर्स्ट वीक में आपको कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है, जो डे वन ऑफ प्रेगनेंसी से मैंने बताया है कि आपको डाइट चार्ट फॉलो करना है, आपको दो दो घंटे में खाना है, आपको पानी काफ़ी लेना है, बारह से पंद्रह ग्लासेस यानी तीन से चार लीटर आपको पानी लेना है, आपको लेग क्रैम्प के लिए स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करने हैं, ऑयल से मसाज करना है, रात को सोते वक्त पैर थोड़ा ऊपर करके सोना है, पैरों के नीचे कुशन लेना है, कोकोनट वाटर आपको डेली लेना है। अगर आपको वेरिकोज वेंस यानी आपके पैरों के पीछे काफ मसल के पीछे अगर ब्लू कलर के लंबे लंबे लाइंस अगर दिख रहे हैं जिसको वेरिकोज वेंस बोलते हैं हम लोग, तो जाके आपको आपके डॉक्टर को दिखाने हैं। उसके अलग से वेरिकोज वेंस स्टॉकिंग आते मार्केट में, वो आप खरीद के आपके डॉक्टर को पूछ के यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको बैक पेन बहुत ज़्यादा है तो आप विटामिन डी के सप्लीमेंट ले लो, कैल्शियम इंटेक बढ़ाओ, दूध ज़्यादा पीना स्टार्ट करो, दो से तीन ग्लास पनीर अल्टरनेट डे खाते जाओ, रोज़ दो बॉइल्ड एग्स लेते जाओ। उसके बाद में अगर आप नॉनवेज खाने वाले हैं तो चिकन फिश भी लेते जाओ, जिससे आपका कैल्शियम इंटेक अच्छा रहेगा, आपके बोन स्ट्रॉन्ग रहेंगे और आपका बैक पेन कम हो जाएगा। आपका पोस्चर करेक्ट करो, स्ट्रेट बैठना है, बैक के पीछे कुशन लेना है, एक्सरसाइज आपको स्टार्ट करना है। अगर आपका प्लेसेंटा नीचे नहीं है तो आप नॉर्मल डिलीवरी के पेल्विक एक्सरसाइज भी स्टार्ट कर सकते हैं। खाना पीना टाइम पे होना है, बेबी मूवमेंट पे ट्रैक रखना है। वाइट डिस्चार्ज अगर आपको बहुत ही ज़्यादा है आप तो वजाइनल वॉश यूज़ कर सकते हैं, कॉटन के पैंटी यूज़ करना है, दिन में दो तीन चेंज करना है। तो ये छोटे छोटे टिप्स जो है फ्रेंड्स आपको 21 वीक्स में फॉलो करने हैं। आपके आयरन कैल्शियम के मेडिसिन टाइम पे लेना है, आपके डॉक्टर के विजिट आपको मिस नहीं करना है। और जो आपके टू बी डैडीज़ है उनको भी आप कोई मतलब आपकी जो वाइफ है उनको कंपनी देना है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना है, उनको एक्सरसाइज में आप हेल्प करते जाओ। काफ़ी टाइम इन लोगों को अकेले एक्सरसाइज करना बहुत ज़्यादा बोर होता है, तो आप उनके साथ स्ट्रेचेस करते जाओ, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते जाओ, उनके साथ वॉक करते जाओ, तो उनको भी थोड़ा सा हेल्प हो जाएंगे और वो एक्सरसाइज को एंजॉय कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स अपना जो आज का वीडियो है कि प्रेगनेंसी में आपका 21वां हफ्ता यानी twenty first week of pregnancy कैसे रहेगा, वो अगर आपको पसंद आया होगा तो हमारे वीडियो को लाइक करो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और आपके जो भी प्रेग्नेंट फ्रेंड्स हैं उनके साथ ये शेयर करो। धन्यवाद।